तो दोस्तों, अब आपने कंप्यूटर की ढेर सारी जानकारी ली और अब आप कंप्यूटर जॉब के इंटरव्यू के लिए रेडी हो ऐसा आपको लग रहा है और इंटरव्यू के लिए आप गए तो इंटरव्यू लेने वाला जो है उसने बोला कि भाई ये लेटर है टाइप करके दो। अब आप टाइप करने के लिए बैठे हो और ढूंढ रहे हो ए किधर है, बी किधर है, सी किधर है, डी किधर है। फिर इंटरव्यू लेने वाला पूछेगा कि बाहर जाके अपने बस को ढूंढो, बस नंबर ढूंढो, राइट। बेसिकली मुझे ये कहना है कि भाई आप कंप्यूटर की जानकारी तो है, लेकिन आपका typing speed भी होना उतना ही ज़रूरी है कंप्यूटर जॉब के लिए। इसीलिए typing speed कैसे बढ़ाना है ये तो जान लो। आज के वीडियो में वही मैं बताने वाला हूँ कि भाई typing speed बढ़ाने के लिए क्या-क्या टिप्स आपको फॉलो करनी चाहिए। साथ ही में टाइपिंग सॉफ्टवेयर भी मैं आपको रिकमेंड करने वाला हूँ, फ्री टाइपिंग सॉफ्टवेयर, जिसकी मदद से आप अपना typing speed बढ़ा सकते हो। बेसिकली typing speed अभी खाली टाइप नहीं करोगे आप, दौड़ेगा आपका Speed. बेसिकली धड़ाधड़ कीबोर्ड पे उंगली अगर आप चलाना चाहते हो, सीखना चाहते हो कैसे चलाना, तो ये वीडियो एंड तक देखिएगा। कंप्यूटर फंडामेंटल सीरीज का पार्ट सिक्स, मैं सतीश आप सबका स्वागत करता हूँ complete technology चैनल पे। Let's begin.
तो दोस्तों टिप्स नंबर वन में यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि typing speed बढ़ाने के लिए सबसे पहले आपको कीबोर्ड की पूरी जानकारी होनी चाहिए। अगर आप कीबोर्ड पे ध्यान से देखेंगे तो F एंड J ये दोनों अल्फ़ाबेट के ऊपर एक उभरी हुई लाइन नज़र आ रही है, जो कि कीबोर्ड के मिडल रो या होम रो पे होती है। यानी जब कभी भी आप टाइपिंग कर रहे हो तो आपकी उंगलियां इन दोनों की के ऊपर होकर बाकी कीज के ऊपर रेस्ट करेगी, यानी ये मिडल रो और होम रो जिसे हम कहते हैं उसके ऊपर रेस्ट करेगी। और आपको बार-बार ये देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि आप कीबोर्ड पे कौन से लोकेशन पे, कौन से पोजीशन पे आपने आपकी फिंगर्स रखी हुई है। और होम रो पे फिंगर आपको इस तरह से रखनी होगी जैसे मैंने यहाँ पे आपको दिखाया है। लेफ्ट हैंड से अगर आप शुरुआत करेंगे तो लिटिल फिंगर ए पे रहेगी, उसके बाद रिंग फिंगर एस पे, मिडल फिंगर डी पे और फर्स्ट फिंगर एफ पे रहेगी। और थंब से आपको स्पेस बटन प्रेस करना होगा। और ठीक उसी तरह से राइट हैंड की फिंगर्स आपकी जे के एल और सेमी कॉलन पे रखनी होगी। इसके बाद बीच में जो दो कीज है जी और एच, वो भी आपको आपके फर्स्ट फिंगर से प्रेस करनी होगी। इस तरह से शुरुआती कुछ दिनों में आपको मिडल रो की प्रैक्टिस करनी होगी। इसकी प्रैक्टिस के लिए ऑनलाइन बहुत सारे वेबसाइट्स हैं जिसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। उस वेबसाइट को विजिट करके आप मिडल रो की प्रैक्टिस कर सकते हैं। टिप्स नंबर टू, अब हमने मिडल रो तो देखा, इसके बाद आपको टॉप रो और बॉटम रो की प्रैक्टिस करनी होगी। उसके लिए आपको इसी तरह से फिंगर सेट करनी होगी। यहाँ पे इमेज में आप देख सकते हैं कि कौन से कीज के लिए कौन से फिंगर आपको यूज करनी है। यहाँ पे मैंने आपको कलर में दिखाया है। शुरुआती दिनों में आप इसकी प्रैक्टिस करते समय आपको थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील होगा, लेकिन जैसे जैसे आप इसकी डेली प्रैक्टिस करेंगे डेफिनेटली आपको बहुत कंफर्टेबल फील होगा और आप खुद में इंप्रूवमेंट देखोगे कि आपका typing speed कैसे बढ़ रहा है। अब टिप्स नंबर थ्री की तरफ बढ़ते हैं। टाइपिंग करते समय आपको कीबोर्ड पे बार-बार नहीं देखना है।
फिंगर सेट करने के बाद आप उसे स्लो में टाइप करेंगे तो भी चलेगा, पर आपको कीबोर्ड पे नहीं देखना है। जो भी कीज आप टाइप करने वाले हैं उसे आपको आपके मन में बोलना है। अब आप बोलोगे इससे क्या होगा? इससे आपके सबकॉन्शियस माइंड को ये याद रहेगा कि कौन सी फिंगर कौन से की के लिए है, क्योंकि टाइपिंग खाली हाथों का काम नहीं है दोस्तों।
दिखता तो हाथों का काम है, लेकिन दिमाग इसमें आपके हाथों को इंस्ट्रक्शन भेजता है। दिमाग यानी ब्रेन अगर इंस्ट्रक्शन भेजेगा तभी तो हाथ काम कर पाएंगे ना दोस्तों, सही है कि नहीं?
अब बढ़ते टिप्स नंबर फोर की तरफ। टाइपिंग के लिए कैसे बैठना चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है दोस्तों, क्योंकि typing speed बढ़ाने के लिए आपको कई घंटों की प्रैक्टिस लगती है। आपको आगे झुककर बैठ के टाइप करने की कोशिश कभी नहीं करनी चाहिए। स्क्रीन और आपके बीच में लगभग 45 सेंटीमीटर का अंतर रखने की कोशिश करें और अपने हथेली को 90 डिग्री में रखें, ज़्यादा नीचे या ऊपर ना रखें। स्क्रीन का ब्राइटनेस आपके हिसाब से एडजस्ट कर ले, ज़्यादा या कम ब्राइटनेस आपकी आंखों को तकलीफ दे सकता है, राइट। अब टिप्स नंबर फाइव की तरफ बढ़ते हैं। टॉप रो और होम रो और बॉटम रो, इनकी प्रैक्टिस हो जाने के बाद आपको इस सेंटेंस की प्रैक्टिस करनी चाहिए। सेंटेंस क्या है? The quick brown fox jumps over the lazy dog. अब ये कोई स्टोरी नहीं बता रहा हूं मैं दोस्तों, ये सेंटेंस की एक खास बात है, इसमें ए टू जेड सारे अल्फ़ाबेट कवर होते हैं। आप देख लेना खुद चेक करके, ए टू जेड सारे अल्फ़ाबेट आते हैं और इसकी वजह से आपके ए टू जेड अल्फ़ाबेट की प्रैक्टिस रिपीट रिपीट हो जाएगी अगर आप इस सेंटेंस को टाइप करते हो, क्योंकि कोई ऑर्डिनरी पैराग्राफ आप लेते हो तो उसमें शायद ये सारे अल्फ़ाबेट की प्रैक्टिस आपकी रिपीट रिपीट हो सकती है। लेकिन the quick brown fox jumps over the lazy dog, practice शुरू कीजिएगा। टिप्स नंबर सिक्स, आपको पता ही है हर एक सेंटेंस का पहला अल्फ़ाबेट कैपिटल रहता है, तो इस कैपिटल अल्फ़ाबेट को टाइप करने के लिए आपको शिफ्ट बटन की प्रैक्टिस करनी होगी। अब शिफ्ट बटन की प्रैक्टिस करते समय आपको ध्यान रहे कि कीबोर्ड के दोनों तरफ शिफ्ट होता है, तो आप जब लेफ्ट साइड के कोई भी अल्फ़ाबेट को कैपिटल में टाइप करना चाहते हो तो राइट साइड का शिफ्ट यूज़ करना है, और राइट साइड के कोई भी अल्फ़ाबेट को टाइप करना चाहते हो तो लेफ्ट साइड का शिफ्ट यूज़ करना है। ये छोटी सी बात मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा। और टिप्स नंबर सेवन जो कि है हमारे आखिरी टिप्स, अब ज़्यादा जोर से या फ्रस्ट्रेट होकर टाइप करने से कोई मतलब नहीं, उससे typing speed तो बढ़ने वाला है ही नहीं, उल्टी आपकी एक्यूरेसी कम होगी। इसलिए कीबोर्ड से उंगलियां हल्के से चलाएं और आपके नाखून बड़े रहेंगे तो उसे कटवा दे, क्योंकि नाखूनों से टाइप करने की कोशिश ना करें, उससे आपका स्पीड नहीं बढ़ने वाला है। और मेरा रिकमेंडेशन आपको ये रहेगा कि टाइपिंग करते समय आप किसी से बात ना करें, यानी कि टाइपिंग जब आप सीख रहे हो तो आपको जो कीज़ आपको टाइप करने हैं उसे आपके मन में बोलना है, आपको किसी से बात नहीं करनी है। हाँ, एक बार आप एक्सपर्ट हो गए तो आप बात करते करते भी टाइपिंग कर लोगे दोस्तों, जी हाँ ज़रूर कर लोगे। लेकिन आप जब सीख रहे हो तो आगे आने वाले जो वर्ड्स है उसे आपके मन में स्कैन कर लो, पढ़ लो और उसके बाद आपके ऑटोमेटिकली typing speed बढ़ने वाला है। तो ये बातें आपको ध्यान में रखनी है।
ये वीडियो तो आगे चलता रहेगा दोस्तों, लेकिन अब तक वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और कमेंट करना, साथ ही में सब्सक्राइब करना। और अगर आपको मेरी टीचिंग स्टाइल पसंद है तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, जहाँ पे मेरी वेबसाइट है, घर बैठे बैठे कंप्यूटर कोर्सेज सीखने का मौका है आईएसओ Certificate के साथ बहुत ही कम फीस में सारी चीज़ें बता दी है, डिस्क्रिप्शन में चेकआउट कीजिए अगर आप अपना समय बचाना चाहते हो, घर बैठे बैठे कोर्सेज रिपीटेड सीखना चाहते हो, क्योंकि रिपीटेड Videos देख सकते हैं और एडवांस चीज़ें भी सीख सकते हैं। फिलहाल तो आगे के टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। तो आइए अब बताता हूँ फ्री टाइपिंग सॉफ्टवेयर के बारे में। फ्री टाइपिंग सॉफ्टवेयर के लिए आपको जाना है माइक्रोसॉफ्ट स्टोर पे। सबसे पहले माइक्रोसॉफ्ट स्टोर पे जाइए और वहाँ पे आपको टाइप करना है किरण टाइपिंग ट्यूटर्स। अगर आप किरण टाइपिंग ट्यूटर्स इंस्टॉल कर लेते हो माइक्रोसॉफ्ट स्टोर पे, ये फ्री में अगर आपके पास विंडोज़ टेन है या हायर वर्जन है तो यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट स्टोर में आप इजीली सर्च करके किरण टाइपिंग ट्यूटर्स ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको स्क्रीन के ऊपर दिखा रहा हूँ, इसके अंदर टाइपिंग लेसन है, टाइपिंग टेस्ट है, किड्स के लिए भी टाइपिंग है, टाइपिंग प्रैक्टिस है, टाइपिंग गेम्स है, न्यूमेरिक टाइपिंग की भी प्रैक्टिस है, आप यहाँ पे कर सकते हैं। ये मेरा फेवरेट है किरण टाइपिंग ट्यूटर करके आप ये सर्च कर सकते हैं। या फिर आपको लगता है कि यार मेरे पास माइक्रोसॉफ्ट स्टोर नहीं, पुराना विंडोज़ है, तो मैंने ऑलरेडी टाइपिंग के पांच बेस्ट सॉफ्टवेयर्स लिस्टेड किए हैं और जिसका एक वीडियो भी बनाया था जिसकी लिंक ऊपर आई बटन में आपको मिलेगी। अगर आपके पास विंडोज़ टेन नहीं है और माइक्रोसॉफ्ट स्टोर पे आपको ये किरण टाइपिंग नहीं मिल रहा है, माइक्रोसॉफ्ट स्टोर आपका नहीं चल रहा है, तो आप जा सकते हैं उस वीडियो को और देख सकते हैं डिटेल में पाँच टाइपिंग सॉफ्टवेयर जो है जिसमें डिटेल में एक्सप्लेन किया कि भाई अगर आपके पास माइक्रोसॉफ्ट स्टोर नहीं है तो वो भी आप इंस्टॉल करके प्रैक्टिस कर सकते हैं, राइट। तो वो टाइपिंग सॉफ्टवेयर की वीडियो की लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिलेगी। तो टाइपिंग टिप्स और टाइपिंग सॉफ्टवेयर के बारे में मैंने आपको बताया कि भाई क्या क्या टाइपिंग टिप्स आपको फॉलो करने चाहिए, कौन सा टाइपिंग सॉफ्टवेयर जो आप इंस्टॉल करके प्रैक्टिस कर सकते हैं, ज़रूर ट्राई कीजिए इसे। फिलहाल तो आगे के टॉपिक में मिलेंगे हम, नेक्स्ट चैप्टर में मिलेंगे नेक्स्ट मंडे शाम को पाँच बजे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखो, सीखते रहो, लोगों को सिखाते रहो, बस इतना ही कहूँगा। Bye bye.